ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप इन चार लोगों को कभी भी घर में नहीं आने दें। इन चार लोगों की वजह से आपके जीवन में कई सारी परेशानियां बढ़ती है और आपकी लाइफ में परेशानियां बढ़ती ही है, न कि कम होने का नाम लेती है। साथ ही साथ इन चार लोगों से दोस्ती भी आपको नहीं करना चाहिए। अगर आप इनसे दोस्ती करते हैं या इनके यह आपके जीवन में होते हैं तो यह आपको हमेशा एक ऐसी परिस्थिति में छोड़कर जाएंगे जहां पर आप कुछ समझ नहीं पाएंगे। तो आपको बहुत विस्तार से, बहुत सरलता से इन बातों को समझने की आवश्यकता है, क्योंकि आप जितने सरल हैं, जितने अच्छे हैं, जितने भोले हैं, और इस वजह से कई बार यह लोग, यह चार लोग आपको कई सारी दुविधा और परेशानी में फंसाकर ये इनका मतलब निकाल कर चले जाते हैं और आप अपनी जगह पर रह जाते हैं। बाद में आप आपको पश्चाताप होता है कि हमारे साथ ऐसा क्यों हुआ और न जाने कितनी सारी बातें जिन बातों को लेकर आप परेशान होते हैं। तो आप परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। इन लोगों को आइडेंटिफाई कर लें, इन लोगों से सतर्क हो जाएं और वो कौन से लोग हैं हम इसी विषय पर आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और चैनल से नहीं जुड़े हैं, प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें और अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस और शुल्क लागू है दोस्तों। जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान पता होना अनिवार्य है। जो भी आपकी मदद होगी हमसे, हम आपकी ज़रूर करेंगे। सबसे पहले वो लोग हैं जो लोग आपके सामने किसी व्यक्ति की बुराई करते हैं। ऐसे लोग राहु से जनित पीड़ाओं से पीड़ित होते हैं और राहु से जनित अगर कोई पीड़ाओं से पीड़ित होते हैं जो आपके सामने किसी की बुराई करेगा, हमेशा किसी भी व्यक्ति की नेगेटिव साइड बताएगा कि वो ऐसा, वो ऐसा, वो ऐसा, तो वह व्यक्ति आपकी बात भी किसी अन्य के सामने करेगा और बढ़ा चढ़ा कर करेगा, अपनी बातें उसमें ऐड करके करेगा, वो तरह तरह की उसमें बातें इंक्लूड करके करेगा और बाद में एक समय पता भी नहीं होगा कि जो आपके अच्छे रिश्ते हैं वो उनमें वो दरार डलवा देगा, उनमें वो कई सारी ऐसी परिस्थितियां क्रिएट कर देगा कि आप उसको नहीं हैंडल कर पाएंगे। साथ ही साथ अगर आप उसे अपने बिजनेस में इंक्लूड करते हैं तो जितना सारा आपका बिजनेस है वो हाईजेक कर लेगा। तो ऐसे लोगों से बहुत सावधान रहे जो आपके सामने किसी की बुराई करते हैं। हाँ, जेन्युइन बातें करना अलग बात है और बुराई में अलग बात है कि हर समय किसी भी व्यक्ति में उसे सिर्फ नकारात्मकता ही दिखे कि वो ऐसा, उसने ऐसा किया, पॉजिटिव साइन को नहीं देखकर वो सिर्फ नेगेटिव पर बात कर रहा है। ऐसे लोग राहु से उनकी कुंडली पीड़ित है और वो लोग आपको भी भ्रमित करेंगे और आपकी भी लाइफ में कई सारी नेगेटिव चीज़ें करेंगे। ऐसे लोग अगर आपकी मजबूरी है कि उनका साथ रखना है तो सिर्फ कीप डिस्टेंस, जितना आवश्यकता हो बस सिर्फ उतना ही करें, बाकी ज़्यादा उन्हें अपने लाइफ में एंटर ना करें। दूसरे वो लोग जो लोग महिलाओं की इज्जत नहीं करते, जो महिलाओं को प्रति संवेदनाएं नहीं रखते या महिलाओं के प्रति एकदम अलग भावनाएं रखते हैं, नकारात्मक भावनाएं रखते हैं, जो लोग अलग तरह की महिलाओं के बारे में विचार रखते हैं, नेगेटिव विचार रखते हैं, ऐसे लोगों से दूर। जो महिलाओं का सम्मान नहीं करता, जो महिलाओं की इज्जत नहीं करता, वो कभी भी आपके साथ किसी भी तरह का धोखाधड़ी कर सकता है। ये बात याद रखना, क्योंकि हर एक व्यक्ति के जीवन में और एक व्यक्ति के बारे में बहुत विस्तार से अगर आपको समझना है डीप में, तो वो है महिलाओं का सम्मान। क्योंकि महिलाओं का सम्मान से शुक्र जागृत होता है और शुक्र एकमात्र ऐसा ग्रह है जो वैभव, सुख, संपदा एक व्यक्ति को प्रदान करता है। और अगर व्यक्ति वही महिलाओं का सम्मान नहीं करेगा तो समझ जाएगा कि जो भी उसके साथ रहने वाले व्यक्ति, उनके साथ कई सारी पीड़ाएं और बाधाएं होने वाली है। तो इन लोगों से भी सावधान रहने की आवश्यकता है जिनकी नीयत साफ ना हो। कुल मिलाकर बात इसे इस तरह से समझे। तीसरे, वो लोग जो लालच की तरफ आकर्षित तुरंत होते हैं, उन्हें बस किसी भी चीज़ में अपना मतलब स्वार्थ दिखता है कि लालच करो, मतलब निकालो और बाहर हो जाओ, क्योंकि ये केतु की पीड़ाएं होती है। केतु हमारे गले से नीचे का भाग होता है और अगर इस तरह का कोई धारणाएं आपके सामने लेकर आता है या इस तरह की बातें कोई करता है जिन्हें अपना लालच दिखता है, देखिए लाभ कमाना अलग है और लालची होना अलग है, तो उसमें बहुत महीन सी लकीर है, उसे समझने की आवश्यकता है। हमेशा आपने सुना होगा लालच बुरी बला, लेकिन लालच के साथ स्वार्थी भी होना अपने लिए, बहुत ज़्यादा स्वार्थी होना कि किसी से कोई मतलब नहीं, चाहे आपका नुकसान हो पर सामने वाले का फायदा होना चाहिए, ऐसे लोगों से भी दूरी बना के रखें, क्योंकि ये लोग कभी भी आपका एक बड़ा नुकसान कर सकते हैं। और ये जो नुकसान है, हम जिस हालातों से उभर कर बाहर आते हैं, हमने जो मेहनत किया है, तो वो सभी चीज़ें हमने बनाई, बहुत मेहनत से बनाई, तो उसकी, उसके लिए इन लोगों से दूर रहना। चौथे, वो लोग जो नास्तिक है, जो ईश्वर में यकीन नहीं रखते हैं, उनसे भी आप दूरी बनाकर रखें, ईश्वर का जप करें, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।